हेलो फ्रेंड्स, आज हम फिर से एक Vedic Math का इजी MULTIPLICATION Trick सीखने वाले हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने एग्जाम्पल के तौर पे लिया है 298 इंटू 295। फ्रेंड्स देखिए, ये जो दो नंबर्स हैं इनका बेस नंबर है 300। बेस नंबर मतलब नियरेस्ट ज़ीरो एंडिंग नंबर। अगर हम मल्टीप्लिकेशंस करने का पहला स्टेप ये है कि हम नंबर से बेस का डिफरेंसेस निकालेंगे। तो फ्रेंड्स ये जो 298 है, ये इससे अगर हम 300 लेस करें तो हमें मिलता है माइनस टू, और अगर 295 से हम 300 लेस करें तो हमें मिलेगा माइनस फाइव। तो फर्स्ट स्टेप फ्रेंड्स ये है कि ये जो डिफरेंसेस निकला है इसको हम मल्टीप्लाई करके आंसर में लिख देंगे। लाइक टू फाइव ज़ा टेन हमने आंसर में लिख दिया है। नेक्स्ट स्टेप फ्रेंड्स क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में क्रॉस एडिशन करना है। लाइक 295 माइनस प्लस माइनस टू कर सकते हैं आप, या तो 298 प्लस माइनस फाइव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम 298 माइनस फाइव करते हैं तो हमारा आंसर निकला, निकलता है 293। अब फ्रेंड्स क्या करना है, ये जो 293 निकला है इसको बेस नंबर से मल्टीप्लाई करके आंसर में लिख देना है। जो भी बेस नंबर होगा, अगर आप कुछ भी नंबर्स लें, अगर आप ऐसे नंबर्स लें मतलब कि लाइक 432 ले और 495 ले, ये जो दो नंबर्स हैं इनका बेस नंबर है 500। तो फ्रेंड्स क्या करेंगे, हम सेम प्रोसेस अप्लाई करेंगे और लास्ट में बेस नंबर 5 से मल्टीप्लाई करके आंसर में लिखेंगे। या अगर कोई भी नंबर ले तो लास्ट में क्या करना है, बेस नंबर से हमें मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई करना है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन का सेवन, टू कैरी ओवर, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस टू एट। तो ये फ्रेंड्स हमारा आ गया आंसर 87910। तो फ्रेंड्स ये ट्रिक कैसा लगा आपको, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thanks for watching.